Hello everyone, welcome to my channel A N S investment point. First of all I am really sorry यार, पिछले दो दिन से मैं कोई एनालिसिस आप लोगों को प्रोवाइड नहीं कर पा रहा बिकॉज़ कुछ मेरी फैमिली में अर्जेंसी हो गई थी तो मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल कर रहा था विद इन द सिटी, तो इसलिए मेरे को टाइम नहीं मिल रहा था market को देखने का, एनालाइज करने का। दैट्स द ओनली रीज़न मैं आप लोगों को कुछ एनालिसिस वीडियो प्रोवाइड नहीं कर पाया। बट मैं ट्राई करूँगा कि मैं आपको डेली बेसिस पे एनालिसिस वीडियो प्रोवाइड करूँ ताकि आप अपने ट्रेड्स को बहुत अच्छे से मैनेज करें और मैक्स टू मैक्स प्रॉफिट कमा सके। तो फटाफट से बात कर लेते हैं आज bank nifty ने कैसा परफॉर्म किया market में। तो आज जैसे कि आपको पता है bank nifty और nifty 50 की दोनों की एक्सपायरी थी। मॉर्निंग में bank nifty ओपन हुआ एक छोटे से गैप अप के साथ और उसके बाद फुल डे सेलिंग का प्रेशर रहा, पूरा दिन market नीचे आता रहा और डे एंड पे थोड़ी सी हमें बाइंग देखने को मिली ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स की। तो ये था आज bank nifty का परफॉर्मेंस एक्सपायरी वाली डे पे। अब फटाफट से देख लेते हैं कल हमें कैसे ट्रेड करना है bank nifty में। तो उससे पहले मैं आपको एक जोन मार्क करके दे देता हूँ वन आवर चार्ट पे। तो ये जोन आपको एक दिख रहा होगा, जो जोन है 45,650 से 45,850 का। अब मैं इसके पीछे की आपको लॉजिक बता देता हूँ। 45,650 पहले हमारा रेजिस्टेंस लेवल था। market बहुत बारी इसको टेस्ट करके रिजेक्शन लेके बहुत नीचे आई है, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे। और जब उसने ब्रेकआउट दिया तो वो हमारी सपोर्ट बन गई और दो बारी सपोर्ट लेके बहुत अच्छी रैली दिखाई है बाइंग साइड पे, जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे, और आज भी इसी लेवल पे हमें थोड़ी सी बाइंग देखने को मिली थी। तो ये तो बात हुई 45,650 की। अब बात करते हैं 850 की। तो आज ही के दिन पे market ने 45,850 पे काफ़ी बारी सपोर्ट लिया है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे बहुत बारी मल्टीपल टाइम यहाँ पे सपोर्ट लिया है। तो ये भी एक लेवल है और ये बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन रही है। इन केस कल market अगर इन दोनों के बीच में साइड वे हो जाता है तो आपको कुछ भी परचेज नहीं करना, ना कॉल साइड पे जाना है ना पुट साइड पे जाना है, जस्ट आपको बैठ के वेट करना है ताकि कोई ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिले तो हम अपने ट्रेड्स प्लान कर सके। जो मैं आपको बता देता हूँ आपको कब और कैसे प्लान करने हैं। 15 मिनट्स चार्ट पे इन केस अगर bank nifty कल फ्लैट या गैप डाउन ओपन होके 45,650 के नीचे कंसोलिडेट करने लगता है तो हम डेफिनेटली पुट प्लान करेंगे, क्योंकि market में वीकनेस आनी स्टार्ट हो जाएगी और हम अपने पुट बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। तो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा 45,450 का, सेकंड टारगेट रहेगा 45,350 का, और अगर market इससे भी नीचे जाएगा तो आप अपने एसएल को ट्रेल करते जाइए। अगर market फ्लैट या गैप अप ओपन होके 45,850 के ऊपर कंसोलिडेट करती है तो हम अपने कॉल्स प्लान कर सकते हैं और हमारे टारगेट रहेंगे, फर्स्ट टारगेट रहेगा 46,000 जो कि एक साइकोलॉजी नंबर भी है, सेकंड टारगेट 46,150, थर्ड टारगेट 46,300। तो ये कल हमारे कॉल साइड के टारगेट्स रहेंगे।
आई होप आपको मेरा एनालिसिस वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब डेली ऐसे एनालिसिस वीडियोस के लिए। Thank you, thanks for watching.